दुनिया को शांती का संदेश देने वाले भगवान बुद के बचपन के नाम सिधार्थ के नाम से 29 दिसंबर 1988 को अस्तित्व में आईज़न पद सिधार्थ नगर का 35 स्थापना दिवस है और हर वर्ष की भाती इस वर्ष भी जिले का इस्तापना दिवस से धुमधाम के साथ मनाय गया जिसका शुभारम भगवान गोतम बुद की प्रतिमाओ पर माल्यार पन इम कपिल वस्तुस्तुप पूजन के साथ शुरू हुआ जिसमें जनपत के जनप्रतिनी धी इम अधिका अरिगन्द सम्मिलीथ हुई आज ही के दिन 29-8989 को शिर्जत हुआ जनपत सिधार्दनगर का आज अस्थापना दिवस से आप देख पा रहे हम इस समय जनपत सिधार्दनगर के कपिल वस्तुमाइं यह सिधार्थनगर का यह कपिल बस्तूप है आप यहां देख पार है यहां सिधार्थ बताया जाता है कि गौतब बुंद कि यहां जो है बच्पन बीता है यहां यह खेल रहे थे यहां इन्होंने सिक्षा और गरहन किया था और बगल में ही लुंबनी जो उनकी राजदानी ह आज उसी के उपलक्ष में चुकि बगवान गौतम बुद यानी उनके बच्पन के नाम सिधार्थनगर सही जिले का नाम करण हुआ और इसको बस्ती से काट कर नया जिला स्रिजित किया गया जिला अपने 34 बर्स का सफर पूरा कर चुका है हलाकि अगर देखा जाए तो नहीं नहीं कहीं और द्योगिक शुन्नता और जनसंक्या के सापेक्ष परती विरोजगारी आज भी परिशानी का सबब बना हुआ है और यहां जो है यहां से काफी लोग माइगरेट करते हैं आज भी यह जनपत पिछड़े में घिना जाता है क्योंकि अभी तक कोई ऐसी द्योस्था नहीं बन पई कि हाकोई ओद्योगिक लगाई जा सके जिससे जो है रोजगार से सरकार जो है बीजेपी गवर्मेंट लगातार प्रियास कर रहे हैं कि जीले को आगे बढाया जा और तमां चीज जीला सुन ता लेकिन आज सिक्षा के मामले में एक बढ़ियां म हैं काम हासिल किया लेकिन कहीं ने आज भी यह तमाम छीजों में खाशकर बेश्जगारी के मा 거는 में खासकर और देविक खेत्र मावले में में आज भी पिछड़ा है और लोगों के शमस्या पर रहें यह यह स्टू पार हैं यहां जो पूजार चना की विधायक और तमाम जो है जन परतिने और जो है आधिकारी बर्ग आप देख पार है यहां कारिक्रम हो रहा है यहां बहुत विच्छु बठें और उनको संबोधित कर रहे हैं तमाम लोग और लोगों में जो है कंबल आधि कुछ वित्रण भी किया जाएगा हर साल यही होता है अस्थापना दिवस के रूप में मनाय जाता है बड़े हरसोल्द से मनाय जाता है और जनपद का यह 19 दिसंबर को अस्थापना दिवस होता है और तो पिकल्दी और यहां तमाम जो है प्रोजी नेपाल है यह तराई वेल्ट है और वही जो है नेपाल बताया जाता है कि कपिल बस्तू जो लुंबनी जो है वो भगवान गोतम बुद्ध जो पूरी दुनिया को शांती का संज़ेश दिये उनका जनमस्थान है और यहां उनका बच्पन दीता इसलिए इस जनपत का नाम से धार्त नगर रखा गया तो आज उसका अस्थापना दिवेस है आप दे करते हैं भगवान गोतम बुद्ध के लिए और दूसरी चीज जो जनपत का सफर है जो जनपत ने अपना सफरते किया है जो जनपत में तमाम विकास की ओजनाओं को धरातल पर आयाम दिया गया है उसके विसे में लोगों को जान करें सिदार नगर से नवतेश टीवी के लि पलपल के अपडेट्स के लिए बैल आइकन को दबारान ना खूलें क्योंकि आपकी खबरों का घरोसे मन साथ ही है नवतेश टीवी